नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस चनल इलक्ट्रोनिक स्टेडी में आज अपने इस वीडियो में हम BTC या DLA डियानिकी डिप्लोमा इन एलिमेंटरी एजुकेशन के प्रथम समेस्टर परिक्षा 2016 के क्वेशन पेपर्स के बारे में बात करेंगे आज अपने इस वीडियो में हम सबसे पहले question papers के बारे में बात करेंगे और उसके उपरांत इनही question papers के solution के बारे में जानेंगे दोस्तों आप सभी से अनुरोध है कि BTC परिक्षा के सारे question papers और उनके solved answers के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब और गल आइकन दबाना ना भूले जिसकी उपरांत आप सभी को मेरे द्वार अपलोड किये गए प्रतेक वीडियो की अपडेट प्रॉपरली मिलते हैं तो इसी क्रम में आए देखते हैं ए प्रत्म समेस्टर 2016 का जो प्रत्म प्रेश्ण पत्र है बाल विकास उसके बारे में ठीक है इसमें जो पूरडांक है वो है 50 और समय जो है वो दो घंटे का है ठीक है ए सभी इसमें प्रेश्ण करने आनिवारे हैं इसमें बहु वीकल्पी अतीलुग उतरिय और लगुतर ये प्रेशन जो है वो दिये हुए है तो इसमें हम देखते हैं बहु विकल्पिय प्रेशन जो दिया हुआ है इसमें पहला दिया है कि बाल विकास का विभाजन कितनी अवस्थाओं में किया जाता है ठीक है, options में 4, 3, 5, 6 ये दिया हुआ है second question देखते हैं इसमें है कि बालकों को पूरवजों से प्राप्त गुण कहा जाता है ठीक है, जो बालकों को पूरवजों से प्राप्त गुण होता है उसको क्या बोलते हैं वो इसमें पूछा है तीसरे में पूछा है कि बुद्धी के समूह कारक सिधान्त का प्रतिपादन किस ने किया था ठीक है चौथा है इसमें निमलिखित में से कौन सा परिक्षण बुद्धी का मापन करता है अगला इसमें दिया हुआ है कि जीन पियाजे द्वारा भालक के संग्यानात्मक विकास का वरण कितनी अवस्थाओं में किया गया है चाथा इसमें जो question है वो है मानविये वह मानविये योग्यता जिसके आधार पर वह किसी नवीन रचना या विचार को प्रस्तुत करता है उससे क्या कहते है चाथा इसमें पूछा है व्यक्ति का संपूर्ड व्यवहार प्रतिमान जो उसकी समस्त विशेश साओं के योग्य को व्यक्त करता है उससे क्या कहते है आठा इसमें है कि TAT व्यक्तित्वा परीक्षण का निर्मान किस ने किया था नवा इसमें क्वेशन है कि अनुभा हो एवं प्रस्रिक्षण के कारण व्यवहार में होने वाला जो परिवर्तन है उससे क्या कहते है दसमा question है इसमें बालक के कोशों एवों पेशियों में समय के साथ साथ होने वाला परिवर्टन जिसके करण वह एक निश्चित समय पर कोई कार्या कर सकता है उसे क्या कहते हैं ठीक है 11 इसमें जो है वो है थौर्डाइक ने सीखने की सम्बंधित सीखने से सम्बंधित मुख्य कितने सिधानतों का प्रतिपादन किया था ठीक है question number 12 जो है वो है पैवलो ने अपने सिखने की सिधानत का प्रतिपादन किसके उपर प्रियोग करके किया है ठीक है तो ये 12 जो questions है और उसके बाद ये 13 है वो बता रहा है उसमें पूछा है कि थांडाइक ने अपने सिखने के सिधानत का प्रतिपादन किसके उपर प्रियोग करके किया है ठीक है चौदा हूँ है कि कोहलर के सिखने के सिधानत को किस नाम से जाना जाता है ठीक है तो ये जितने भी questions है इनके answers हमारे next वीडियो में आप सभी को मिल जाएंगे उससे पहले अब आते हैं अपने अती लगुतरिया प्रेशन पर ठीक है इसमें जो question number 16 है वो है बाल विकास की अंतरगत वाल्यावस्था की अवधी कौन सी मानी जाती है question number 17 इसमें असक्षित व्यक्ति बालकों की बुद्धी कमापन की स्परिक्षन से करते है question number 18 है बालक के समवेगात्मक यानि कि जो emotional development होता है बालक के समवेगात्मक विकास से संबंधित विकासात्मक सिध्धान्द का परतिपादन किस ने किया है question number 20 इसमें है कि व्यक्ति दूसरे लोगों या समाज के अन्य लोगों के प्रगति के लिए सोचकर कार्य करता है उसे क्या कहते है ठीक है अगला इसमें है question number 22 उसमें CAT का निर्माड किस ने किया है question number 23 Stanley Hall ने किस दूरा वस्था को कौन सी अवस्था कहा है question number 24 वह शक्ति जिसके कारण विक्ति किसी कार्य को करने या ना करने के लिए वाद्धे हो जाता है उसे क्या कहते है ठीक है question number 26 कोहलर ने अपने सीखने के सिधानत का प्रतिपादन किसके ऊपर किया था ठीक है या किसके ऊपर प्रियोग करके किया था question number 27 पावलो द्वारा अपने प्रियोग में पहले घंटी बसती थी फिर भोजन दिया जाता था यहां प्रिक्रिया कई बार होने पर अंतमे क्या पाया गया question number 28 नियमित दिनचर्या सबके साथ समायोजन आत्म विश्वास समवेग आत्मक परिपक्तवा और आम मुल्यांकन की शमता किस प्रमुख किसका प्रमुख लक्षण है question number 29 इसमें पूछा है कि जीन पियाज ने बालक के संग्यानात्मक विकास में किन क्रियाओं या प्रक्रियाओं का वरड़न किया है question number 30 पूर्वग्यान विश्यवस्तु शारीरिक स्वास से वब परिपकोता मानसिक स्वास से वब परिपकोता अधिगम की एक्षाव प्रेड़ना आधिक किसे प्रवावित करने वाले कारक माने जाते हैं अब आते हैं अपने वेरी जो शॉट टाइप कोईशन से यानि लगूतरी अप्रेशन पर इसमें दिया हुआ क्वेशन नबर 31 की बुद्धी लब्धी से आप क्या समझते हैं ठीक है क्वेशन नबर 32 अंतर मुखी व्यक्तित्व से आप क्या समझते हैं सीखना या सीखने से आपका क्या तातपर है ठीक है Q37 कि सीखने की सीखने के ततपरता के नियम से आपका क्या आशा है Q38 पूछ रहा है कि मानसिक ठकान से आप क्या समस्ते है Q39 कह रहा है कि कोहलर के अंतर द्रिष्टी सिध्धान्त से आपका क्या तातपर है Q40 सीखने से प्रथम प्रश्न पत्र के जो 40 questions थे बाल विकास के उसके बारे में इन सभी questions के answer हमारे हम अपने अगले वीडियो में आप सभी को देंगे Thanks for watching this video